नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, Bihar DElEd admission counselling में क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, इसको लेकर आप सभी का बहुत सारा कमेंट आ रहा है कि ओरिजिनल लगेगा या डुप्लीकेट लगेगा, या फिर रिसिप्ट कौन सा लगेगा, माइग्रेशन लगेगा या नहीं लगेगा, सीएलसी से काम चल जाएगा या टीसी से काम चलेगा, और जाति आवासीय प्रमाण पत्र करेंट वाला चाहिए या फिर पुराना वाला भी दे सकते हैं, और रिसिप्ट को लेकर के भी कन्फ्यूजन है। तो इस वीडियो को आप सभी लास्ट तक देखिए, इसमें हम आपको हर डॉक्यूमेंट्स को लेकर एक एक करके चर्चा करेंगे। तो हमारे साथ लास्ट तक बने रहिए और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं जो डॉक्यूमेंट्स काउंसलिंग के समय आप सभी को लगने वाला है उसकी सूची आप सभी को कहां से मिलेगा, कहां से आप सभी इस सूची को देख सकते हैं खुद से। तो इसके लिए आपको क्या करना है, अपना कोई भी गूगल ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है Kosi study dot com. आप देख लीजिए, आपको इसी तरीके से सर्च करना है Kosi study dot com. यहाँ पर डीएलएड के संबंध में हर अपडेट जो है सटीक और सबसे पहले मिलती है। तो आप सभी को क्या करना है, इसी तरीके से Kosi Study सर्च कर लेना है। आपका पेज इस तरीके से खुल जाएगा और सबसे ऊपर ही आप सभी देखेंगे Bihar DElEd counselling 2022 शेड्यूल, इस लिंक पर आपको क्लिक करना है या फिर रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स वाले लिंक पर क्लिक करना है। तो यहीं से आप सभी allotment letter को भी डाउनलोड कर सकेंगे, उसका लिंक आपको डायरेक्ट लिंक यहीं पर मिलेगा। तो चलिए हम इस लिंक पर क्लिक कर लेते हैं और जान लेते हैं क्या-क्या सूची में दिया गया है डॉक्यूमेंट्स के संबंध में। तो यहाँ पर देखेंगे सारी जानकारी आसान शब्दों में दी गई है, आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। 9 नवंबर 2022 को जो है फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी किया जाना है। हो सकता है इसमें देरी भी हो जाए, एक दिन दो दिन, तो आप सभी को घबराना नहीं है, हम आप सभी को अपडेट करते रहेंगे। जैसे ही आप नीचे आते हैं तो यहाँ पर आप सभी देखेंगे कॉलेज नहीं मिला तो आप सभी स्लाइड अप कैसे करेंगे। स्लाइड अप करने पर पुराना वाला कॉलेज नहीं रहेगा आपका, वो बदल जाएगा। तो वो चीज़ें भी यहाँ पर सभी प्रकार की जानकारी दी गई है। अब यहाँ पर देखिए रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स को आप सभी को समझना है क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेगा, एक एक करके बताएंगे। जितना भी डॉक्यूमेंट्स की सूची यहाँ पर दी गई है सभी का क्या करना है, दो दो जो है फोटोकॉपी करवा लेना है। और सभी फोटोकॉपी के लिए जो है यानी कि दो दो प्रति जो है आपको सभी का फोटोकॉपी करवा लेना है और उसे अलग-अलग फाइल फोल्डर में जमा कर देना है। और जितना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होगा उसको आप एक अलग फाइल फोल्डर में जमा करके रखेंगे। तो आपके पास तीन फाइल फोल्डर हो जाएगा, एक ओरिजिनल वाला और दो हो जाएगा आपका फोटोकॉपी वाला, ठीक है।
डॉक्यूमेंट्स की सूची में जान लेते हैं क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आप सभी को लगेगा, जो ओरिजिनल और फोटोकॉपी दोनों आप सभी को रिपोर्टिंग सेंटर पर लेकर के जाना है। रिपोर्टिंग सेंटर आपका जो कॉलेज अलॉट हुआ है वो भी हो सकता है या फिर कोई दूसरा कॉलेज भी हो सकता है। अब यहाँ पर आप सभी देखेंगे आवेदन, ऑनलाइन आवेदन की डाउनलोड प्रति एवं आवेदन शुल्क की हार्ड कॉपी की छाया प्रति। अगर आपके पास ये है जो आप ऑनलाइन अप्लाई किए थे शुरुआती समय में एंट्रेंस एग्जाम देने के लिए, अगर वो है आपके पास तो ज़रूर लेके जाइएगा, नहीं तो इसकी ज़रूरत नहीं है, नहीं तो इसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी आपने कॉलेज चॉइस सबमिट किया है तो ये वाला रिसिप्ट आपके पास होगा ही होगा। बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जो कॉज लगाते हैं, किसी न किसी डॉक्यूमेंट्स पर कारण लगाते हैं। कारण इसलिए लगाते हैं क्योंकि उनको ब्लैक से जो है एडमिशन लेना है, बैक से एडमिशन लेना है और ज़्यादा पैसा खाना है। तो कॉलेज का काम है वो कि आपको कॉज लगाएगा। लेकिन बहुत सारे ऐसे कॉलेज है जो बिना सीएलसी का भी एडमिशन ले लेता है, बाद में आप दीजिए, दो महीने चार महीने के बाद भी दीजिए या नहीं भी दीजिए, वो मैनेज कर लेता है। लेकिन कुछ कॉलेज ऐसे हैं जो आपको हर डॉक्यूमेंट्स पर आपत्ति जताएंगे, इसलिए आपको उन्हें मौका नहीं देना है। अगर है तो ठीक है, अच्छी बात है, अगर नहीं भी है तो भी कोई इसकी जो है खास ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, लेकिन है तो ज़रूर लीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए दूसरा डॉक्यूमेंट्स इम्पोर्टेंट है जो आप अभी अप्लाई किए थे, कॉलेज चॉइस सबमिट किए थे, C A F application form आपके पास होगा, ठीक है, और पेमेंट रिसिप्ट भी आपको मिला होगा। अगर नहीं मिला है तो अभी लॉगिन करके जो है पेमेंट इनवॉइस सेक्शन में जाइएगा, वहाँ से आप पेमेंट रिसिप्ट को प्रिंट आउट कर लीजिएगा। इसके बाद कॉलेज चॉइस जो दी है वो एप्लीकेशन फॉर्म को भी आपको प्रिंट आउट कर लेना है। तो यानी कि अभी जो आप कॉलेज चॉइस दिए हैं यहाँ पर दो रिसिप्ट आपको मिला होगा, एक तो आपको सी ए एफ एप्लीकेशन फॉर्म जो कॉलेज चॉइस दिए हैं और दूसरा आपको पेमेंट रिसिप्ट मिला होगा। तो दो रिसिप्ट अभी आपको मिला होगा। तो ये दोनों आपके लिए जो है रिक्वायर्ड है, ज़रूरी है, इसे आप ज़रूरी समझिए। इसके बाद अभी आप कॉलेज अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करेंगे तो ये तो आपको लगेगा ही लगेगा, इसको आप तीन प्रति में फोटोकॉपी करवा लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों मैट्रिक और इंटर का, मैट्रिक और इंटर का एक साथ बता दे रहे हैं, मार्कशीट लगेगा और मूल प्रमाण पत्र लगेगा। अगर मार्कशीट आपके पास है ही और मूल प्रमाण पत्र आपके पास नहीं है, मैट्रिक का है या इंटर का नहीं है, इसके बदले में आप प्रोविजनल सर्टिफिकेट ले जा सकते हैं, ठीक है, प्रोविजनल सर्टिफिकेट ले जा सकते हैं, या फिर कहे तो औपबंधिक प्रमाण पत्र हिंदी आप जो है ले जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। औपबंधिक प्रमाण पत्र से भी आपका काम चल जाएगा। तो यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं होगा। अब आगे बात कर लेते हैं कि महाविद्यालय त्याग प्रमाण पत्र जो सीएलसी होता है, कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट, जब आप किसी कॉलेज से पास आउट होते हैं तो वहाँ पर आपको ये चीज़ें मिलती है।
अगर आप कोर्स कंप्लीट करते हैं तो आपको सीएलसी मिलती है। अगर आप कहीं पर एडमिशन ले रखे हैं, बीच में ही छोड़ रहे हैं, तब आपको टीसी मिलती है, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट मिलता है। अगर आप कोई पढ़ाई कर रहे हैं, ग्रेजुएशन में ही एडमिशन करके रखे हुए हैं और बिना कंप्लीट किए हुए उसे आप छोड़ रहे हैं तो आपको टीसी मिलेगा। तो ये जो ओरिजिनल आपको कॉलेज से मिलता है, टीसी या सीएलसी, तो ये ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको जो है कॉलेज में रख लिया जाता है। उसका नियम ही है कि कॉलेज में जब आप एडमिशन लेंगे तो सीएलसी या टीसी वो रखेगा ही रखेगा ओरिजिनल, और उसके साथ में प्रव्रजन प्रमाण पत्र भी ओरिजिनल लगेगा। ये क्या होता है, जैसे कि आप इंटर पास आउट किए होंगे तो आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट दिया गया होगा बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से, लेकिन जब आप टेंथ पास किए होंगे तो वहाँ पर आपको माइग्रेशन नहीं मिला था, लेकिन इंटर पास आउट करने पर आपको माइग्रेशन मिला होगा, और ग्रेजुएशन पास आउट हुए होंगे तो भी आपको माइग्रेशन मिला होगा, या फिर पीजी पास आउट हुए होंगे तो भी आपको माइग्रेशन मिला होगा। तो ये जो है माइग्रेशन और सीएलसी ये आपको ओरिजिनल लगेगा। बहुत सारे कॉलेज जो है प्रव्रजन प्रमाण पत्र या आ, कहे तो सीएलसी में से कोई एक ही डॉक्यूमेंट्स लेने की बात कही है, लेकिन नियम है ये दोनों डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल कॉलेज के द्वारा रख लिया जाता है। लेकिन बहुत सारे कॉलेज ऐसे भी बोलेंगे कि अगर आप इंटर बिहार बोर्ड से पास आउट है तो यहाँ पर प्रव्रजन प्रमाण पत्र देने की ज़रूरत नहीं है। तो हो सकता है कि नहीं ले, लेकिन लेना है उनको, उनका काम है लेना है। अगर लेता है तो आपको जब पास आउट आप हो जाएंगे तो उस समय आपको रिटर्निंग कर दिया जाएगा, या फिर अगर ये वाला रिटर्निंग नहीं करता है जो अभी आप दे रहे हैं तो उस समय आपको बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा दूसरा जो है प्रव्रजन प्रमाण पत्र लौटाया जा सकता है। ठीक है, जैसे कि अभी आप ग्रेजुएशन में एडमिशन लेते हैं तो इंटर का प्रमाण प्रव्रजन प्रमाण पत्र दे देते हैं, तो जब ग्रेजुएशन पास आउट होते हैं तो आपको यूनिवर्सिटी के द्वारा प्रव्रजन प्रमाण पत्र मिलता है, न कि इंटर वाला लौटाया जाता है, नया आपको प्रव्रजन प्रमाण पत्र मिलता है। तो ये हो सकता है। तो यहाँ पर आपको ये दोनों रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स है, आपको ओरिजिनल जो है कॉलेज के द्वारा रखा जाता है, ये जो है उनका काम ही है। बहुत सारे कॉलेज न रखे तो वो अलग बात है। अब यहाँ पर देखिए चरित्र प्रमाण पत्र, ये क्या होता है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट। जब आप किसी भी कॉलेज से पास आउट होते हैं या फिर बीच में ही कोर्स जो है छोड़ रहे होते हैं, एडमिशन कटवा रहे होते हैं, नामांकन कटवा रहे होते हैं, तो आपको टीसी के साथ साथ जो है प्रव्रजन प्रमाण के पत्र के साथ साथ जो है आपको चरित्र प्रमाण पत्र मिलता है। तो कॉलेज का जो चरित्र प्रमाण पत्र होता है टीसी के साथ या सीएलसी के साथ मिलता है, तो उस उसमें आपको कोई कहीं भी दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, उसी कैरेक्टर सर्टिफिकेट से आपका काम चल जाएगा। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट भी हैं जो बोलेंगे कि हम पंचायत स्तर से या कहीं और से भी बनवा लेंगे तो चलेगा या नहीं चलेगा। चल सकता है, कोई समस्या नहीं हो सकती है, लेकिन हम कहेंगे कि आपको जो है अपने कॉलेज से ही प्राप्त करना है, क्योंकि कॉलेज देता है तो आपको लेने में दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो कॉलेज अगर देता है तो आप ज़रूर लीजिए, और नहीं भी देता है तो आप मांग करके लीजिए, क्योंकि कॉलेज का काम है वो गुड कैरेक्टर करके आपको जो है सर्टिफिकेट देगा ही देगा, ठीक है। गुड बेस्ट जो भी है वो आपको करके देगा ही देगा। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो अभी बीए बीएससी में नामांकन लिए हुए हैं, वो नामांकन कटवाएंगे तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको मिलेगा कॉलेज से। जैसे ही आप बीए बीएससी से नामांकन कटवाते हैं तो आपको जो है टीसी मिलेगा, ठीक है, क्योंकि आपका पूरा कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ तो टीसी मिलेगा, और यही आपको ओरिजिनल जो है प्रव्रजन प्रमाण पत्र यूनिवर्सिटी के द्वारा मिलेगा, माइग्रेशन सर्टिफिकेट मिलेगा। तो आपको ये दोनों डॉक्यूमेंट्स मिल ही जाता है, साथ में आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी मिल जाता है। अगर कहीं से भी नाम कटवाएंगे तो ये तीनों चीज़ें आपको मिलेगा, तो ये डॉक्यूमेंट्स आपको उसी से हो जाएगा, ठीक है। अब स्नातक अगर पास आउट हैं तो ये डॉक्यूमेंट्स आप एडमिशन के समय ज़रूर लगाइए। अगर मांगा जाता है तो, नहीं मांगा जाता है तो आप एक बार पूछ लीजिएगा कि सर हम ग्रेजुएशन पास आउट हैं तो ग्रेजुएशन का डॉक्यूमेंट्स लगाएंगे ना, क्योंकि अगर आपके पास C L C T C नहीं है, इंटर का ग्रेजुएशन से नामांकन कटवाए हैं या फिर पास आउट हो चुके हैं, तो आपको यही स्नातक वाला ही सी एल सी देना होगा या टी सी देना होगा। इसके साथ साथ जाति, आवासीय और आय प्रमाण पत्र करंट वाला बनवा लीजिए, नहीं है आप चेक कर लीजिए और अभी ही अप्लाई कर दीजिए। जो है आप तत्काल से ज़रूर बनवा लीजिए, हम आपको पहले ही सूचित कर चुके हैं, ये आपका करंट वाला लगेगा, एक साल के अंदर वाला होना चाहिए। जब आप एडमिशन ले रहे हो उस समय से लेकर एक साल के अंदर तक होनी चाहिए। शपथ पत्र क्या है? शपथ पत्र आपको कोर्ट से बनता है, ठीक है। बहुत सारे कॉलेज जो है आपको फॉर्मेट भी दे देंगे कि ये फॉर्मेट लीजिए और इसी फॉर्मेट को आप कोर्ट से वेरीफाई करवा करके ले कोर्ट से बनवा करके जमा कर दीजिए। ये ये सारे जो है इसमें जानकारियाँ होनी चाहिए, वो चीज़ें आपको कॉलेज भी दे सकता है। या फिर आप अच्छे वकील के पास जाएंगे तो वो आप उनको बस बोलेंगे कि हमको डीएलएड में एडमिशन लेना है, उसके लिए शपथ पत्र बनवाना है, तो वो अपने समझ से भी बनवा करके दे देंगे। आधा घंटा का समय है, कोई दिक्कत नहीं होगी। चिकित्सा प्रमाण पत्र आप किसी भी सदर हॉस्पिटल से बनवा लीजिए, काम करता है, हम बनाए हुए हैं, तो कोई दिक्कत इसमें आपको नहीं होगा। समय के अभाव में हम आपको ज़्यादा वीडियो भी नहीं दे पा रहे हैं, तो इसके लिए माफ़ी चाहेंगे, लेकिन जितना ज़रूरी की चीज़ें हैं हम आपको वीडियो के माध्यम से कोशिश करते हैं कम से कम वीडियो बनाकर आपको पूरी जानकारी दे दें। तो आप सभी जो है वीडियो को ज़रूर देखा कीजिए, जो भी अपडेट आती है वो अपडेट ज़रूर ही मिलेगा, भले आपको रिपीट करके 10 वीडियो में ना मिले, लेकिन एक वीडियो में आपको ज़रूर मिल जाएगा। इसके बाद जो है आपको पहचान पत्र या Aadhaar card, voter ID card कुछ भी दे सकते हैं। दिव्यांग कैंडिडेट हैं तो उसको ये सर्टिफिकेट लगेगा ही। इसके बाद जो है स्वहस्ताक्षरित सभी प्रमाण पत्र आपको लगेगा। इस सभी डॉक्यूमेंट्स में आपको स्वहस्ताक्षरित प्रमाण पत्र करना है, मतलब हस्ताक्षर करना है। 5 प्रति जो है आपको कलर फोटो लगेगा, जो आपने ऑनलाइन अप्लाई करते समय दिया था वही डॉक्यूमेंट्स आपको लेना है। तो ये सूची आपको कहाँ से मिलेगा, तो आप गूगल में आइए और सर्च कीजिए Kosi Study.
देखिए kosi study आपको सर्च करना है, इस तरीके से पेज खुल जाएगा। इसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर आपको जो लिंक दिखाई दे रहा है यहीं पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सभी प्रकार की जानकारी आसान शब्दों में मिल जाएगी। तो ज़रूर जो है आप सभी यहाँ पर विजिट कीजिए। दोस्तों अब बात कर लेते हैं, आप सभी का बहुत सारे कमेंट अभी भी आ रहे हैं तो उसको भी एक बार देख लेते हैं क्या-क्या समस्याएं आ रही है। यहाँ पर अभिषेक जी पूछ रहे हैं, सर कॉलेज लिस्ट वाला पीडीएफ खो गया है तो एडमिशन में कोई दिक्कत नहीं होगा ना? कॉलेज लिस्ट वाला पीडीएफ अगर खो गया है तो आप अभी भी डाउनलोड कीजिए, एक बार लॉगिन करके चेक कीजिए। और पेमेंट रिसिप्ट और कॉलेज चॉइस पीडीएफ जो दिए हैं वो दोनों जो है आप प्रिंट आउट करके अपने पास ज़रूर सुरक्षित रखिए और मोबाइल में भी पीडीएफ ज़रूर सेव करके रखिए ताकि अगर खो भी जाता है तो आप उसको बाद में प्रिंट आउट कर सकते हैं। आपके द्वारा पूछा जा रहा है इंग्लिश ट्यूटोरियल, सर सीबीएसई बोर्ड में मूल प्रमाण पत्र नहीं देता है तो क्या करें? अगर मूल प्रमाण पत्र सीबीएसई बोर्ड में नहीं देता है तो आपको बता दूं कि जो आपका मार्कशीट होता है ना, सीबीएसई बोर्ड में जो मार्कशीट मिलता है वही आपका मूल प्रमाण पत्र भी है और वही आपका मार्कशीट भी है, दोनों काम करेगा। जहां पर मूल प्रमाण पत्र मांगा जा रहा है आप वहां पर मार्कशीट लगा सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। आगे आपके द्वारा पूछा गया है कि एनीबॉडी हूँ अप्लाई मोसापुर जो भी है कटिहार के हैं जो, तो कमेंट कीजिए यहाँ पर। अब यहाँ पर पूछा गया है अभिषेक गुप्ता जी के द्वारा, भाई पता कैसे चलेगा कि अगले राउंड के लिए किस कॉलेज में कितनी सीटें बाकी है? तो ये जो है ना बिहार बोर्ड के साइट पर पब्लिक किया जाएगा कि इस कॉलेज में दूसरे राउंड के लिए इतना सीटें खाली है, इसलिए आप इसको चॉइस कीजिए, तो वो सूची जो है प्रकाशित की जाएगी। लेकिन जैसे ही आप स्लाइड अप करते हैं तो जो कॉलेज आपका पहले का है वो कॉलेज हट जाएगा, अगले राउंड में वो जो है किसी अन्य स्टूडेंट को अलॉट हो सकता है। आगे है सर सीएलसी ग्रेजुएशन में ले लिया है, अभी ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुआ है तो कैसे होगा? तो अगर आप अभी एडमिशन लेना चाहते हैं और ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुआ है तो आपको निश्चित तौर पर ग्रेजुएशन से नामांकन कटवाना पड़ेगा, तभी आपका जो है इधर एडमिशन होगा, तभी आपको टीसी मिलेगा, टीसी और माइग्रेशन मिल जाएगा, कैरेक्टर सर्टिफिकेट मिल जाएगा, तो आपका एडमिशन हो जाएगा। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे करते हैं, किसी को बताइएगा नहीं, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे करते हैं कि सीएलसी हम जो है जो इंटर का कॉलेज है उससे हम बनवा लेते हैं, डुप्लीकेट बनवा लेते हैं और उसके थ्रू हम एडमिशन ले लेते हैं, तो ग्रेजुएशन भी हो जाता है और मेरा जो है डीएलएड भी हो जाता है। लेकिन आगे समय में कभी भी आपको ग्रेजुएशन और डीएलएड का डिग्री एक साथ यूज नहीं करना है, इस बात को आपको ध्यान में रखना है और बातें दबा के रखना है। तो ये चीज़ें समझ गए। अगर इसके संबंध में और कोई खास डिटेल चाहिए तो आप कमेंट कीजिएगा, हम उस पर कमेंट में ही रिप्लाई दे देंगे, क्योंकि ये चीज़ें हम बोल करके जानकारी नहीं दे सकते हैं। बाकी वीडियो को लाइक कीजिएगा तो हमें अच्छा लगेगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए।
मेरे भाई हैं एक, इसमें जो है रिप्लाई दिए हुए हैं। तो यहाँ पर देखिए, कॉलेज अलॉट हो जाएगा तो कॉलेज से टीसी ले लेना, मिल जाएगा। डीएलएड करने के बाद फिर भी एडमिशन करवा लेना बी ए में। तो ये भी बहुत अच्छा रिप्लाई यहाँ पर आपको मिला है। अगर कॉलेज अलॉट हो जाता है तब आपको ग्रेजुएशन से नामांकन कटवाना है, ऐसा नहीं कि पहले नाम कटवा लिए पता चला इधर कॉलेज में एडमिशन हुआ ही नहीं, कॉलेज अलॉट हुआ ही नहीं। तो ये गलती आपको नहीं करना है। पहले आप देख लीजिए कि आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है, तब जो है आप नामांकन कटवाइए, ठीक है, अप्लीकेशन दीजिए। क्योंकि अगर काउंसलिंग के समय अगर आप सीएलसी माइग्रेशन नहीं भी देते हैं तो आप जो है एक सप्ताह का समय ले सकते हैं अप्लीकेशन दे करके, ठीक है, अप्लीकेशन दे करके एक सप्ताह का समय ले सकते हैं कि हम एक सप्ताह बाद जो है ये डॉक्यूमेंट्स कॉलेज में जमा करेंगे। फिलहाल जो हमें नामांकन कटवाना पड़ेगा। और कॉलेज जैसे जाएंगे अगर नामांकन कटवाना है तो तुरंत वहाँ पर अप्लीकेशन देंगे, वहाँ पर बोलेंगे कि हमें सख्त ज़रूरत है, कृपया जो है इस कार्य पर जो है शीघ्रता दिखाएं, या फिर जो भी आपका जो है आ, कह सकते हैं कि रिक्वेस्ट है वो ज़रूर कीजिए, तो जल्दी से जल्दी मिल जाएगा। रिप्लाई नहीं दे पाते हैं लेकिन सभी का जो है हम कमेंट ज़रूर पढ़ते हैं, तो आप सभी कमेंट ज़रूर किया कीजिए। फादर्स नेम में जो है माता का नाम और माता के नेम में पिताजी का नाम जो है आ गया है तो क्या होगा इसका जो है आप जो है कह सकते हैं कि हाफी डिफिट बनवाएंगे तो उसमें आप सही सही डालेंगे और वहीं हाफी डिफिट आपको लगवा लगा देना है, बाकी चीज़ें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें। ई डब्ल्यू एस गर्ल के लिए इतना इतना रैंक है तो इस पर हम जो है पहले वीडियो बनाए हुए हैं, लेकिन बता देते हैं आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉलेज चॉइस में गलती किए हैं, या फिर कहे तो कॉलेज चॉइस दिए ही नहीं है, या छूट गया है, या पेमेंट फंस गया था। तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिसका कॉलेज चॉइस उल्टा पुल्टा हो गया था, तो इतना पर आराम से मेरे ख्याल से कॉलेज अलॉट हो जाएगा। और जो भी कमेंट करते हैं thank you आप सभी को। बाकी यार थंबनेल कुछ और दिखाते हो, वीडियो में कुछ और बताते हो फालतू, भाई सॉरी इसके लिए, क्योंकि कभी-कभी जो है थोड़ा बहुत जो है इधर उधर करते हैं तो आप वीडियो पर क्लिक करके आप तक सही जानकारी पहुंचती है। अगर हम सही जानकारी अगर अंदर में नहीं दे रहे तो आप जो है हमें कमेंट करके बताइए। यहाँ पर देखिए हमने थंबनेल में क्या दिया है कि Bihar DElEd counselling प्रथम चरण का सीट अलॉटमेंट लेटर, जानिए नामांकन की काउंसलिंग की पूरी प्रक्रिया। तो इसमें हमने कोई गलत जानकारी नहीं, जो चीज़ें थंबनेल पर है वही चीज़ें हम बताने की कोशिश की हैं। ऐसे आपको बुरा लगा हो तो इसके लिए हम माफ़ी चाहेंगे। बाकी आप सभी कमेंट कीजिए, उस पर हम अलग से जो है वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, नए साथी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए।